क्या आप लोग अपने खुद के फोन से इस तरह का एक cool transition विडियो बनाना चाहते हो बहुत ही आसान तरीका बताऊंगा step by step एकदम ध्यान से देखना सबसे पहले फोन को एक जगे पर stable कर देना है पहली विडियो हमें rod के left side में record कर लेनी है और दूसरी विडियो हमें rod के right side में record करनी है उसके बाद हमें अपने mobile में Vita application को open करके पहली वाली विडियो को import कर लेना है नीचे PIP function पर जाकर दूसरी वाली विडियो को add कर लेना है mask के option पर जाकर straight line select करना है और वो line को rod पर कुछ इस तरीके से लगा देना है आप लोगी विडियो एडिट हो जाएगी